बच्चा मां के पेट से पैदा होने से पहले ये पूछता कि पूछ लो आजम खां से बाहर निकलना भी है या नहीं।
समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता आजम खान को जहां हेट स्पीच मामले में सजा मिली थी, जिसके बाद आजम खान की विधानसभा सदस्यता रद्द कर दी गई थी और रामपुर विधानसभा सीट खाली हो गई थी। वहीं अब एक बार फिर समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें कि आजम खान पर एक बार फिर विवादित बयान देने का आरोप लगा है और महिलाओं ने उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। आपको बता दें कि महिलाओं ने आजम खान पर विवादित बयान देने के आरोप में मुकदमा दर्ज भी करा दिया है। महिलाओं ने रामपुर के थाना गंज में आजम खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। बता दें, आजम खान पर आरोप है कि उन्होंने एक जनसभा के दौरान महिलाओं को लेकर विवादित और अपमानजनक बातें बोली हैं। दरअसल उपचुनाव के दौरान आजम खान समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार आसिम रजा के लिए जमकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। इसी दौरान उन्होंने एक चुनावी सभा में कहा कि मैं चार बार सरकार में रहा, अगर मैंने ऐसा किया होता तो बच्चा मां के पेट से पैदा होने से पहले यह पूछता कि पूछ लो आजम खान से कि बाहर निकलना है या नहीं।
मैं सुनता हूं ये बातें, सुनता हूं। दोस्तों, जो आज तुम्हारे और हमारे साथ हुआ है, चार सरकारों में अगर मैंने ऐसा किया होता तो बच्चों तुम्हारी मुस्कुराहटों की कसम खाकर कहता हूं, बच्चा मां के पेट से पैदा होने से पहले ये पूछता कि पूछ लो आजम खां से बाहर निकलना भी है या नहीं।
जहां इसी मामले को लेकर शिकायतकर्ता महिला शहनाज ने कहा कि आजम खान ने सभी महिलाओं के बारे में ऐसा बोला है। उन्होंने कोख को लेकर यह बयान दिया है। उन्होंने बहुत बदतमीजी से बोला है, उनसे पूछकर बच्चा पैदा करेगा कोई। शिकायतकर्ता शहनाज ने कहा कि जब आजम मंत्री थे तब भी क्या उनसे पूछकर करते। उन्होंने कहा कि आजम खान को सभी ने मंत्री बनाया, सभी ने उनको वोट दिया, लेकिन आज वह अपमानजनक बातें बोल रहे हैं। इसी दौरान आरोप है कि महिलाओं के खिलाफ विवादित बयान दिया गया। इसको लेकर कुछ महिलाओं में गुस्सा है। वह सब लोग थाने में आए थे और उन्होंने ऑडियो और तहरीर थाने पर। बता दें, इस मामले में शहनाज नाम की महिला ने एक तहरीर दी है। कार्रवाई करते हुए पुलिस ने इस मामले में कई धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया है और कहा है कि मामले की जांच की जा रही है, सबूतों के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।